Hello Friends, आज इस वीडियो में हम 3D shapes की बात करेंगे। तो यहाँ पे जो हमारे पास शेप है, सबसे पहले है cube. तो cube का हम Area और volume निकालेंगे। और सबसे पहले हमारे पास ये है length, breadth and height. 3D shapes में ये तीनों होते हैं। अब अगर cube की बात करें तो ये हमारे पास टॉप बॉटम, ये है फ्रंट बैक और राइट एंड लेफ्ट फेस। तो टॉप बॉटम को हम कर्व्ड सरफेस Area में कंसीडर नहीं करते। तो अगर हम इस फेस की बात करें तो ये स्क्वायर शेप का है। तो स्क्वायर शेप का Area हमने, हमें पता ही है, वो होता है A square, side into side. तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके कर्व्ड सरफेस Area की। तो जो फोर स्क्वायर होते हैं वो इसका कर्व्ड सरफेस बनाते हैं, राइट लेफ्ट फेस, फ्रंट और बैक फेस। तो कर्व सरफेस Area जो है वो फोर स्क्वायर से मिलके बनेगा। तो जो इसका कर्व सरफेस Area होगा that is a C S A. तो C S A curve surface area किसके बराबर हो जाएगा हमारे पास, फोर इंटू, अब एक जो स्क्वायर होता है उसका Area होता है ए स्क्वायर, तो फोर ए स्क्वायर। तो इजीली हमारे पास कर्व्ड सरफेस Area आ गया। अगर टोटल सरफेस Area की बात करें तो इसमें हम जो है वो टॉप और बॉटम दोनों जो फेसेस हैं, टॉप एंड बॉटम, इनका Area भी कंसीडर करेंगे। तो टोटल फेसेस हो गए हमारे पास सिक्स, तो सिक्स इंटू ए स्क्वायर, तो मीन्स सिक्स ए स्क्वायर। और अगर हम volume की बात करें तो volume मैंने आपको पहले ही बताया है कि 3D शेप में length multiply breadth multiply height means A multiply A multiply A, तो ए की पावर थ्री मीन्स ए cube. ठीक है जी। तो हमारे पास कर्व्ड सरफेस Area आ गया four A square, six A square total surface area and volume is A cube. अब हम बात करते हैं Cuboid की। Cuboid में क्या होता है कि हमारे पास लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट की जो वैल्यू होती है वो डिफरेंट होती है। Cube में लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट सेम होती है, इसमें तीनों अलग-अलग होंगे। तो इसमें अगर हम कर्व्ड सरफेस Area की बात करें तो सेम जैसे cube में निकाला था वैसे ही इसमें आएगा, पर इसमें क्या है कि हमारे पास लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट अलग-अलग है। तो लेफ़्ट और राइट और फ्रंट और बैक फेस की बात करेंगे तो सबसे पहले जो हमारे पास राइट फेस है उसमें हमारे पास जो डायमेंशन है वो है ब्रेड्थ एंड हाइट। मीन्स हमने ब्रेड्थ हाइट को मल्टीप्लाई करना है और जो हमारे पास फ्रंट और बैक आएगा उसमें जो है वो हमने लेंथ और हाइट को मल्टीप्लाई करना है। तो ब्रेड्थ हाइट और सिमिलरली जो है वो हमारे पास लेफ़्ट फेस में भी ब्रेड्थ और हाइट कंसीडर होगा।
तो सरफेस Area क्या हो जाएगा हमारे पास, B H, B H means हमारे पास लेफ्ट सरफेस का B breadth H height, B H plus जो हमारे पास लेफ्ट से फेस है उसका भी बी एच, और जो हमारे पास फ्रंट है उसका एल एच, और जो बैक है उसका भी एल एच। तो बुक्स में जो है स्मॉल लिखते हैं तो B two B H two L H, तो टू कॉमन हो गया, एच एल प्लस बी। अब टोटल सरफेस Area की बात करते हैं तो टोटल सरफेस Area में हम टॉप और बॉटम दोनों को कंसीडर कर लेंगे। तो अगर हम टॉप और बॉटम को कंसीडर करें तो टॉप में हमारे पास आ जाएगी length and breadth L B, तो क्या आ जाएगा कि टॉप का एल बी भी ऐड हो जाएगा और बॉटम का जो है एल बी भी ऐड हो जाएगा। तो B H plus B H plus L H plus L H plus L B L B. तो बस अब हमें क्या करना है, इनको जो है ऐड कर देंगे। तो हमारे पास जो डायमेंशन है वो हमारे पास बी एच, एल एच और एल बी, ठीक है। तो two B H plus two L H plus two L B, two तीनों टर्म्स में से कॉमन आ जाएगा, तो B H, L H, L B. तो देखिए अब है volume. अब volume का जो फार्मूला होता है वो होता है लेंथ, ब्रेड्थ एंड हाइट, ठीक है। अब थर्ड जो हमारे पास शेप है वो है Cylinder. अब मैंने आपको पहले ही बोला था कि जो cube है उसमें स्क्वायर यूज़ होता है, Cuboid में जो है वो हमारे पास रेक्टेंगल। अब Cylinder की बात करें तो Cylinder में जो हाइट है एच है और जो रेडियस है वो है आर। तो अब Cylinder की जो Area जो है जब हम निकालते हैं तो वो हमें पता ही है कि हमने कर्व सरफेस Area में क्या करना है, टॉप और बॉटम को कंसीडर नहीं करना, सिर्फ कर्व सरफेस को करेंगे कंसीडर। तो कर्व सरफेस जो है वो एक रेक्टेंगल बन जाती है हमारे पास। तो अगर हम रेक्टेंगल का Area निकालना हो तो वो हमें पता है कि लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है। तो जहाँ यहाँ पे जो ब्रेड्थ है वो हाइट के इक्वल है और जो लेंथ है तो लेंथ जो है वो हमारे पास इसका जो है वो सरकमफ्रेंस आएगा। सरकमफ्रेंस क्योंकि ये कर्व्ड सरफेस था तो लेंथ जो है इसकी इक्वल हो जाएगी हमारे पास टू पाई आर. तो Area निकालने के लिए हमेशा जो है वो हम लेंथ इंटू ब्रेड्थ को मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे जो है वो हमारे पास एल है टू पाई आर और ब्रेड्थ है एच। तो देखिए Cylinder का जो है वो हमारे पास कर्व्ड सरफेस Area कर्व्ड सरफेस Area जो है वो आ जाएगा that is equal to length into breadth means two pi r multiply with h. तो क्या आ गया फार्मूला, टू पाई आर एच। तो देखिए कितना आसान है, टू पाई आर एच। अब हम टोटल सरफेस Area निकालेंगे। तो टोटल सरफेस Area में क्या होता है कि जो हमने, जो हमने कंसीडर नहीं किया था, मीन्स इसका टॉप और बॉटम को कंसीडर नहीं किया था, बस उसका Area जो है वो हम ऐड कर देंगे। और इसके टॉप और बॉटम में जो है वो हमारे पास सर्कल है, तो दो सर्कल हैं टॉप में और बॉटम में, तो हम कर्व्ड सरफेस Area में वो जो टॉप और बॉटम है उनका Area ऐड कर देंगे, तो टोटल सरफेस Area आ जाएगा। तो कर्व्ड सरफेस Area है हमारे पास two pi r h plus top और बॉटम का जो Area है वो आ जाएगा हमारे पास टू पाई आर स्क्वायर, क्योंकि दो सर्कल हैं तो बस इस, इसमें से जो है वो कॉमन निकालना आना चाहिए। टू पाई आर जो है वो कॉमन आ जाएगा, टू भी दोनों में है, पाई भी दोनों में है और आर भी जो है वो दोनों में है। तो फर्स्ट टर्म में एच जो है वो हमारे पास बच गया और एच प्लस और जो सेकंड टर्म है उसमें आर बच गया, तो two pi r h plus r जो है वो हमारे पास इसका टोटल सरफेस Area का फार्मूला आ जाएगा। अब बात करते हैं volume की। तो volume जो है वो हमारे पास होता है, तीनों डायमेंशंस को हम मल्टीप्लाई करते हैं। तो मीन्स क्या है कि यहाँ पे जो Area है वो है पाई आर स्क्वायर. तो, तो volume क्या होता है, Area इंटू जो हमारे पास डायमेंशन बच गई उसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो पाई आर स्क्वायर और जो थर्ड डायमेंशन है वो है एच, तो पाई आर स्क्वायर जो है वो हमारे पास इसका Area आ जाएगा और मल्टीप्लाई हम उसको किसके साथ कर देंगे, third dimension that is h. तो देखिए बहुत ही आसानी से जो है वो हमने निकाल लिया volume. volume का फार्मूला आ गया pi r square into h, तो पाई आर स्क्वायर एच। पास नेक्स्ट शेप Cone. अब अगर हम Cone की बात करें तो Cone जो है वो हम Cylinder से ही Cone का जो है वो volume निकालेंगे। तो volume हम कैसे निकालते हैं, और पहले हम कंसीडर करते हैं कि Cylinder, ठीक है, Cylinder जो है वो तीन Cone से मिलके बना होता है। तो तीन Cone, फर्स्ट Cone ये हो गया और सेकंड दिस वन एंड ये इस तरह से, और थर्ड ये वाला हो जाएगा। तो फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। तो अगर volume जो Cylinder का जो volume है वो हमारे पास लिखा ही हुआ है, तो हम पहले volume ही निकाल लेते हैं Cone का। तो volume ऑफ Cone, अगर Cylinder का जो volume है वो पाई आर स्क्वायर एच है, तो Cone का जो volume होगा उसको अगर हम वन बाई एक Cone का तो हम वन बाई थ्री कर देंगे। मीन्स इसको हम पाई आर स्क्वायर एच को थ्री से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास जो फार्मूला आ जाएगा that is one by three pi r square h. तो देखिए Cylinder के फार्मूले से ही जो है वो हमने Cone का फार्मूला ड्राइव कर लिया, that is one by three pi r square h. अब कर्व्ड सरफेस Area की बात करते हैं। तो कर्व्ड सरफेस Area में हमने क्या करना है कि जब भी हमने Area निकालना है तो लेंथ और ब्रेड्थ चाहिए होती है। तो अब हम क्या करेंगे कि अगर हम इस Cone को जो है वो बीच में कट कर दें, ठीक है, तो इस तरह कुछ इस तरह से अगर हम इसको Cone को बीच में से ऐसे कट कर देते हैं तो हमारे पास जो शेप बनेगी, ठीक है, तो वो कैसी शेप होगी, तो वो कुछ इस तरह से बनेगी, एक सेक्टर की फॉर्म में, मीन्स इस तरह से जो है वो हमारे पास कर्व्ड लाइन बन जाएगी। हमारे पास कुछ इस तरह की शेप आएगी। अब हम इसको जो है वो डिफरेंट डिफरेंट जो है वो ट्रायंगल्स में जो है वो इसको डिवाइड कर देंगे। तो अब हमारे पास जो कर्व्ड सरफेस Area हो जाएगा वो हम एक ट्रायंगल का निकालेंगे। तो हमें पता है कि एक ट्रायंगल का जो Area होता है वो होता है half into B into H, half into B into H means base into height. तो अब यहाँ पे जो है वो हमारे पास Cone में जो इसकी स्लांट हाइट है वो है एल, और जो हाइट है और जो रेडियस है वो है आर। और अगर हम कर्व्ड सरफेस Area निकालें तो इसमें जो ट्रायंगल है उसमें जो हमारे पास बेस है, अगर इसको थोड़ा बड़ा कर दें तो ये हमारे पास जो है वो और ज़्यादा ट्रायंगल्स बन जाएंगे। तो हमारे पास जो बेस है वो हमारे पास और जो हाइट जो है, जो हाइट है वो एल हो जाएगी और जो बेस है वो हमारे पास सरकमफ्रेंस टू पाई आर आ जाएगा, टू पाई आर. तो देखिए हमारे पास जो कर्व्ड सरफेस Area है वो है half into base into height. तो हमारे पास हाइट है एल, तो यहाँ पे एल और जो हमारे पास बेस है वो है टू पाई आर, तो टू से टू कट जाएगा। तो हमारे पास हमें जो है वो इसका टोटल सरफेस Area निकालना है। तो हम क्या करेंगे, कर्व्ड सरफेस से टोटल सरफेस Area क्या होता है, कर्व्ड सरफेस Area प्लस जो हमने Area कंसीडर नहीं किया है। तो इसके नीचे सर्कल है तो उसका Area हो जाता है पाई आर स्क्वायर. तो हम कर्व्ड सरफेस Area जो इसका है वो है पाई आर एल, उसमें जो है वो पाई आर स्क्वायर सर्कल का Area जो है वो ऐड कर देंगे। तो पाई जो है वो दोनों में है, आर दोनों में है, तो हमारे पास बच गया एल प्लस आर. तो ये हमारे पास जो है टोटल सरफेस Area का फार्मूला आ जाएगा। तो ये आ गया टोटल सरफेस Area. अब जो नेक्स्ट शेप है वो है Sphere.
जो Sphere होता है वो देखिए इस शेप का होगा और सर्कल और Sphere में जो है वो डिफरेंस होता है। जो Sphere है वो 3D shape में होता है और जो सर्कल है वो 2D shape में। तो Sphere का जो रेडियस है, Sphere हम बॉल को कहते हैं, एक एग्जांपल अगर ले लें तो इसका जो volume होगा, ठीक है, तो जो एक Sphere होता है वो दो Cone से मिलके बना हुआ है, ठीक है। इसकी जो हाइट होती है Sphere की वो होती है उसका diameter means height H is equal to two R. तो अगर हम Cone की बात करें तो Cone का जो volume होता है वो होता है one by three pi r square h, जो हमने पीछे फाइंड आउट किया है। तो दूसरे Cone का भी जो volume है वो भी सेम होगा one by three pi r square h. तो इस, जो इसकी हाइट है वो इसके टू टाइम्स रेडियस होती है। दोनों कोन्स को जो है वो हम ऐड कर देंगे one by three pi r square h. तो अगर हम इसे सॉल्व करें तो ये हमारे पास आ जाएगा two by three pi r square h, two by three pi r square h. तो ये जो एच है इसकी वैल्यू हम पहले ही निकाल चुके हैं, that is a two R. तो अगर हम एच की जगह पे टू आर लिखते हैं तो हमारे पास जो फार्मूला बन जाएगा that is equal to two by three pi r square two R. अब हम टू टू को मल्टीप्लाई करते तो वो आ जाएगा four by three pi r cube. तो देखिए कितनी आसानी से जो है वो हमने Sphere का फार्मूला ड्राइव भी कर लिया और जो है वो हमें पता भी चल गया कि ये कैसे होता है। तो इसका जो टोटल सरफेस Area है Sphere का वो अगर हमें निकालना हो तो हमें पता है कि जो Sphere होता है वो फोर सर्कल से बनता है। तो फोर सर्कल जो Sphere का जो टोटल सरफेस Area है वो फोर सर्कल के सरफेस Area के इक्वल होता है। तो एक सर्कल का Area पाई आर स्क्वायर, तो हमारे पास Sphere का जो होगा वो हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर.
अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए। Thanks for watching.